दोस्तों, हर इंसान की खाने पीने की आदत एक दूसरे से अलग होती है। कुछ लोग खाना अपने पेट भरने के लिए खाते हैं, कुछ लोग सेहत बनाने के लिए खाते हैं, वहीं कुछ लोग बहुत चटोरे होते हैं जो सिर्फ टेस्टी फूड को ही खाना पसंद करते हैं। वहीं कुछ तो बहुत ज्यादा परहेज के साथ खाना खाते हैं। और दोस्तों, जाने अनजाने में ही सही हम लोग कुछ ऐसी चीजें भी खाते हैं जो हमें कभी नहीं खानी चाहिए। ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिनको लोग काफी हेल्दी मानते हैं, पर असल में वो चीज हमारी बॉडी को बहुत नुकसान पहुंचाती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको ऐसी ही चीजों और उनके नुकसान के बारे में बताते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्या पता उनमें से आपकी फेवरेट चीजें भी शामिल हों। साथ ही आप इनमें से कौन सी चीज को खाते हैं हमें हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों, ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो हम अपने डेली फूड में इस्तेमाल करते हैं, पर इन चीजों के इस्तेमाल से पेट से जुड़ी अलग अलग समस्याएं होना, वजन बढ़ना, माइंड डिसऑर्डर, काम के वक्त नींद और आलस आना, अचानक स्किन पर पिंपल, खुजली और इन्फेक्शन होना, रात को ठीक से नींद ना आना, ब्लड प्रेशर बढ़ना, आंखों में कमजोरी आना, जोड़ों का दर्द और किडनी से जुड़ी समस्याएं सामने आने लगती हैं। तो दोस्तों, इसलिए आज जिन चीजों के बारे में हम आपको बता रहे हैं उनको आप लोग आज से ही अपने खाने के लिस्ट से दूर कर दीजिए। Bakery product. दोस्तों, हम अपनी जिंदगी में आमतौर पर बेकरी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल काफी करते हैं। स्पेशली हम लोग ब्रेकफास्ट में काफी ज्यादा बेकरी प्रोडक्ट्स का यूज करते हैं। बेकरी प्रोडक्ट्स में biscuit, rusk, cookies, patties, bread जैसी चीजें आती हैं। कुछ लोग तो इनको टेस्टी बनवाने के लिए ब्रेड पर जैम और सॉस लगाकर भी खाते हैं। पर दोस्तों, क्या आपको पता है कि जितने ज्यादा ये प्रोडक्ट टेस्टी होते हैं उससे कहीं ज्यादा ये प्रोडक्ट हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाते हैं। इन सब बेकरी प्रोडक्ट्स में चार व्हाइट पॉइजन मिले होते हैं, जैसे शुगर, सॉल्ट, मैदा और हाइड्रोजनेटेड घी, यानी कि जमा हुआ घी, जिसे हम वलायती घी के नाम से जानते हैं। दोस्तों, शुगर और सॉल्ट तो हमें ज्यादा खाना ही नहीं चाहिए। और दोस्तों, मैदा हमारे शरीर में जहर की तरह काम करता है। और दोस्तों, अक्सर हम लोग ब्रेकफास्ट में मैदा से बनी हुई चीजों का यूज करते हैं, जैसे कि ब्रेड। ब्रेड में बिल्कुल भी न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं और जब हम उन पर सॉस या जैम लगाकर खाते हैं तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को और ज्यादा खराब कर देते हैं। इसके अलावा मैदा के ज्यादा सेवन से हमारे शरीर का वजन दो गुना तक बढ़ जाता है। ये इंसान को जल्दी कमजोर बना देता है और इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देता है। अब अगर आप जल्दी बूढ़ा होना चाहते हैं तो इन प्रोडक्ट्स को खाना कंटिन्यू रखिए, और अगर नहीं तो आज ही आप इन बेकरी प्रोडक्ट्स को अपने डाइट चार्ट से बाहर कर दीजिए। चटनी और अचार। दोस्तों, खाने में अगर चटनी मिल जाए तो खाने का मजा दोगुना हो जाता है, नहीं? इसके साथ ही अगर खाने में अचार पराठे का कॉम्बिनेशन हो तो लोगों का दिन ही बन जाता है। अचार और चटनी बोरिंग से खाने में भी एक टेस्टी फ्लेवर ऐड कर देते हैं। पर क्या आपको ये मालूम है कि जितने मन से हम इन्हें खाते हैं उससे कहीं ज्यादा हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं? पड़ गए ना सोच में? पर यही सच है भाई लोगों। दरअसल ज्यादा अचार खाने से हमारे शरीर का डाइजेस्टिव सिस्टम खराब हो जाता है। इसके अलावा ज्यादा अचार और चटनी खाने से हमारे शरीर में सूजन भी आ जाती है, क्योंकि अचार को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए जो प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल किया जाता है वो शरीर के लिए नुकसानदायक होते हैं। इसके अलावा अचार चटनी को ज्यादा खाने से कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ जाता है, क्योंकि इनमें ज्यादा क्वांटिटी में तेल का यूज किया जाता है। और अगर एक बार कोलेस्ट्रॉल बढ़ा तो इसका सीधा असर इंसान के दिल पर पड़ता है।
इसके अलावा चटनी के ज्यादा सेवन से हमारे लिवर पर भी बुरा असर पड़ता है। चटनी और अचार में ज्यादा मसालों का यूज किया जाता है, जिस वजह से diarrhoea, acidity, ulcer, high blood pressure जैसी बीमारियां हमारे शरीर में होने का खतरा और बढ़ जाता है। तो दोस्तों, अगर आप भी चटनी अचार खाने के शौकीन हैं तो अपनी चटोरी जुबान को थोड़ा संभाल कर रखिए। Macaroni, pasta, noodles. दोस्तों नंबर तीन पर आता है मैक्रोनी, पास्ता और नूडल्स। दोस्तों आजकल की लाइफ में ये हमारा फेवरेट फूड है और हो सकता है कि आप में से भी कुछ लोग हमारे इस वीडियो को देखते समय भी पास्ता नूडल्स ही खा रहे हो। अब अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों इन चीजों को अभी से खाना छोड़ दीजिए, क्योंकि आपकी बॉडी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं। एक्चुअली मैक्रोनी, पास्ता और नूडल्स में हाई कार्बोहाइड्रेट सामग्री का इस्तेमाल होता है, जिससे हमारा ब्लड शुगर लेवल फ्लक्चुएट होता रहता है। दोस्तों आपको बता दें, इनको लगातार खाने से हमें एक साल के अंदर ही डायबिटीज हो सकती है। तो आप खुद सोचिए कि हमारी बॉडी के लिए कितने ज्यादा हार्मफुल हैं। इसके अलावा इनसे कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम भी बढ़ जाती है। इसके अलावा इसमें मैदा का इस्तेमाल होता है और तो आप जानते हैं कि मैदा हमारी बॉडी को कितना नुकसान करता है। फिर भी अगर आपको इनको खाना है तो इनको बनाते वक्त ज्यादा से ज्यादा वेजिटेबल्स का यूज करें। सॉफ्ट ड्रिंक और सोडा। दोस्तों आज के जमाने में सॉफ्ट ड्रिंक यानी कि कोल्ड ड्रिंक हमारी जिंदगी का बहुत ही बड़ा हिस्सा बन गई है। घर में छोटी सी भी पार्टी हो, किसी का भी बर्थडे हो या फिर कोई मेहमान आ रहे हो, सबसे पहले जो चीज मंगाई जाती है वो है कोल्ड ड्रिंक। इसके अलावा अक्सर गर्मियों में लोग अपनी प्यास बुझाने और गर्मी दूर भगाने के लिए इसका यूज करते हैं। हर उम्र के लोग इसको पीना पसंद करते हैं और इसके तरह तरह के फ्लेवर्स तो बच्चों में अच्छे खासे लोकप्रिय हैं। दोस्तों आपको पता है दुनिया भर में सिर्फ एक दिन में अनगिनत कोल्ड ड्रिंक्स बिक जाते हैं। तो दोस्तों क्या आपको ये मालूम है कि जिसको हम इतना शौक से पी रहे हैं वो हमारे शरीर को कितना नुकसान पहुंचाती है? कोल्ड ड्रिंक में बहुत ज्यादा शुगर होता है जो हमारे शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाता है। कोल्ड ड्रिंक पीने से मोटापा और चर्बी बहुत तेजी से बढ़ती है। इससे बढ़ने वाला मोटापा शरीर के अनचाहे हिस्सों पर ही बढ़ता है। इसके अलावा इसमें जाने वाले फॉस्फोरिक एसिड की वजह से इंसान बहुत जल्दी बूढ़ा होने लगता है। कोल्ड ड्रिंक में ऐसी एक भी चीज नहीं होती जो हमारे शरीर को फायदा पहुंचा सके। पैक्ड जूस। आजकल मार्केट में तरह तरह के डिब्बों में बंद जूस मिल जाते हैं और लोग इन्हें ओरिजिनल जूस समझकर काफी इंजॉय भी करते हैं। पर दोस्तों वो जूस असली नहीं होते हैं, क्योंकि असली जूस तो कुछ ही मिनट में खराब हो जाता है, जबकि ये जूस लगभग छह महीने तक पैक रहते हैं। दोस्तों ये जूस पल्प से या फिर एसेंस से बनाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए बहुत खतरनाक होते हैं। इन पैक्ड जूसेस में असली जूस तो होता ही नहीं है या फिर बहुत कम मात्रा में होता है। इनके अलावा इन जूस में शुगर बहुत ही ज्यादा होती है, जिससे डायबिटीज का खतरा बहुत बढ़ जाता है। इसके अलावा इस जूस को पीने से मोटापा भी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इसलिए दोस्तों अगर कभी आपको जूस पीना हो तो सामने से बनाया हुआ ओरिजिनल फ्रूट जूस ही पिए। बासी चावल। दोस्तों हमारे देश में ज्यादातर लोग चावल खाते हैं। ज्यादा चावल खाने की वजह से लोग चावल के साथ साथ तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स भी करने लग जाते हैं। अक्सर लोग चावल बनाकर गर्म चावल तो खाते ही हैं, उसके बाद कुछ लोग बचे हुए चावलों को अगले दिन सुबह फ्राई करके भी खाते हैं। लेकिन दोस्तों ये गर्म चावल तो हमारी सेहत को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते, लेकिन चावल को बनाकर ठंडे होने के बाद चावल को फ्राई करके खाना हमारी सेहत के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल होता है। चावल पकने के बाद जब ठंडे हो जाते हैं तब उन पर बैसिलस सर्सियस नाम का एक बैक्टीरिया फैलने लगता है। ठंडे चावल रहने पर यह बैक्टीरिया पूरे चावलों को खराब कर देता है और उन्हें काफी पॉइजनस बना देता है। इससे फूड पॉइजन जैसी बीमारी हो जाती है। इसलिए चावलों को हमेशा गर्म ही खाना चाहिए, क्योंकि ठंडे चावल को फिर से गर्म करने पर उनके बैक्टीरिया नहीं मरते हैं। कलर फूड और ड्रिंक। दोस्तों, अक्सर दुकानदार खाने की चीजों को अट्रैक्टिव बनाने के लिए उनमें तरह तरह के फ्लेवर्स और कलर ऐड कर देते हैं, जिस वजह से फूड में कलर और फ्लेवर मिलाने से खाना दिखने में और खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है, लेकिन ये उतना ही हमारे शरीर के लिए हार्मफुल हो जाता है। मार्केट में मिलने वाली cake, chocolate, pastry, ice cream, बर्फ का गोला, इन सब में आर्टिफिशियल कलर का यूज होता है। इसके अलावा पैक्ड स्नैक्स में भी उनको लंबे समय तक फ्रेश और अट्रैक्टिव बनाए रखने के लिए आर्टिफिशियल कलर का यूज किया जाता है। ये आर्टिफिशियल कलर हमारे शरीर को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। इनसे हमें दिल की बीमारी हो सकती है। इसके साथ ही इनसे मोटापा बढ़ने जैसी बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं। इसलिए दोस्तों, जितना ज्यादा हो सके कलर फूड को हमें अवॉइड करना चाहिए। Soybean oil. Soybean का तेल या सोयाबीन की चीजों को ज्यादा खाने से हमारे शरीर को नुकसान होता है। इस तेल को खाने से फाइटोएस्ट्रोजेंस की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जिससे कि हार्मोन्स पर बहुत बुरा असर पड़ता है। इसे खास तौर पर बूढ़े लोग और महिलाओं के शरीर पर काफी बुरा असर पड़ता है। इस तेल का ज्यादा इस्तेमाल करने से थायराइड और गुप्त रोग जैसी समस्या भी बढ़ जाती है। इसके अलावा इससे महिलाओं के रिप्रोडक्टिव सिस्टम से जुड़ी समस्याएं होने का चांस बहुत बढ़ जाता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी खाने में सोयाबीन ऑयल का यूज कर रहे हैं तो आज ही बंद कर दें और अपने फूड में सरसों का तेल और नारियल के तेल का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, ये थी वो चीजें जिनका यूज हम बिना सोचे समझे किए जा रहे हैं और ये चीजें हमारे शरीर को तरह तरह की बीमारियां दे रही हैं। दोस्तों, आप इनमें से कौन सी चीजों का इस्तेमाल सबसे ज्यादा करते हैं, हमें हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें।